Hello students and जय हिंद। I welcome you all to Magnet Brains, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां क्लास वन से लेकर क्लास ट्वेल्व तक एंड बियॉन्ड सारा क्वालिटी एजुकेशनल कंटेंट आप लोगों तक एक्सक्लूसिवली फ्री ऑफ कॉस्ट लेकर आया जाता है। मतलब ये कि यहाँ कभी ऐसा नहीं होता कि आपको किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट के एक या दो चैप्टर एक्सेस करने के लिए मिले और उसके बाद आपसे ये बोला जाए कि भाई बचा हुआ कंटेंट एक्सेस करने के लिए या तो आपको किसी तरीके की कोई फीस देना पड़ेगी या कोई पेड सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा। ऐसा Magnet Brains पर नहीं होता। Magnet Brains प्रतिबद्ध है आप लोगों तक सारा quality educational content exclusively free of cost लेकर आने के लिए, जिसकी मदद से आप लोग ना सिर्फ अपने एग्जामिनेशंस में अच्छे से अच्छा परफॉर्म करें एंड बढ़िया से बढ़िया मार्क्स लाएं, बट साथ ही साथ आप लोग अपने करियर्स में अच्छे से अच्छा परफॉर्म करें एंड अच्छे अच्छे पदों पर पहुंचें एंड देश की तरक्की और उन्नति में आप भी अपना एक योगदान दें, आपका भी अपना एक कॉन्ट्रीब्यूशन हो। यही Magnet Brains का ध्येय है और इसी को ध्यान में रखकर हम लोग आगे बढ़ रहे हैं एंड इसी नोट पे हम अपने आज के सेशन की शुरुआत करेंगे। तो आज के हमारे सेशन में हम हमारी class 11 की geography की NCERT की किताब इंडिया फिजिकल एनवायरनमेंट के थर्ड चैप्टर जिसका नाम है drainage system, इसके NCERT Solutions को डिस्कस करेंगे। इस चैप्टर में हम लोगों ने देख लिया है कि इंडिया में जो मेजर रिवर सिस्टम्स, अ, फ्लो करते हैं वो कौन-कौन से हैं, उनकी क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, उससे रिलेटेड जितनी भी बातचीत हमें करनी थी NCERT में जो भी सब दिया हुआ था वो सब हमने डिस्कस कर लिया है। अब इस सारे नॉलेज के ऊपर जो क्वेश्चंस NCERT में हमसे पूछे गए हम लोग उसको देखेंगे और इसकी मदद से समझने की कोशिश करेंगे कि इस पर्टिकुलर चैप्टर में जो नॉलेज हमने गेन किया है उस पर किस तरीके के क्वेश्चंस बन सकते हैं, किस तरीके के क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं और साथ ही साथ हम अपने नॉलेज को टेस्ट भी करेंगे कि कितना अभी तक हम लोगों को समझ में आया है। So now without any further ado here we begin. चलें शुरू करते हैं एक्सरसाइज। पहला क्वेश्चन ये रहा। पहला क्वेश्चन है choose the right answer from the four alternatives given below. तो हमको कुछ एमसीक्यूज वगैरह दिए हुए हैं, हमने जो चैप्टर पढ़ा था उसके ऊपर बेस, उसके ऊपर बेस कुछ एमसीक्यूज वगैरह अब हम सॉल्व करेंगे। पहला question, which one of the following river was known as the sorrow of Bengal. इनमें से कौन सा रिवर जो है सॉरो ऑफ बंगाल के नाम से जाना जाता था? ऑप्शंस हैं गंडक, सोन, कोसी या दामोदर। सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी दामोदर। अब तो खैर वो काफ़ी हद तक समस्या खत्म हो गई है, मगर पहले दामोदर रिवर को सॉरो ऑफ बंगाल के नाम से जाना जाता था क्योंकि इसके चलते काफ़ी बड़ी मात्रा में बंगाल में हर मानसून में बाढ़ आया करती थी। मगर अब जब से दामोदर रिवर के ऊपर एक आपका पूरा मल्टी कॉरपोरेशन प्रोजेक्ट बनाया गया है जिसके अलग-अलग इस्तेमाल किए जा रहे हैं इरिगेशन के लिए, आपका बिजली वगैरह बनाने के लिए, उसके बाद से काफ़ी हद तक इस रिवर को टेम कर लिया गया। तो अब तो खैर उस तरीके की बाढ़ नहीं आती है, मगर पहले जब आया करती थी काफ़ी बड़ी मात्रा में जान और माल का नुकसान ये रिवर किया करता था, इसलिए इसको सॉरो ऑफ बंगाल के नाम से जाना जाता था। अगला question, which of the following rivers <clears throat> which of the following rivers have the largest river basin in India. अब हमको ये पूछा गया है कि इनमें से कौन से रिवर का सबसे लार्जेस्ट रिवर बेसिन है इंडिया में, हमको ये बताना है। ऑप्शंस हैं इंदस, ब्रह्मपुत्र, गंगा, कृष्णा। तो इसका जवाब क्या हो जाएगा? इसका जवाब हो जाएगा option number C Ganga. Ganga का रिवर बेसिन सबसे बड़ा है। रिवर बेसिन का मतलब क्या होता है? वो पूरा का पूरा क्षेत्र जिसको कोई एक रिवर ड्रेन करता हुआ जाता है उसको रिवर बेसिन बोला जाता है। गंगा का रिवर बेसिन जो है ये इंडिया का सबसे बड़ा रिवर बेसिन है, हिंदुस्तान का सबसे बड़ा रिवर बेसिन है, क्योंकि गंगा रिवर सबसे बड़े इलाके को जो है ड्रेन करती है। चलें अगला क्वेश्चन देखते हैं।
Which of the following rivers is not instituted in is not included in Panjnad? इनमें से कौन सा रिवर या इनमें से कौन सी नदी पंचनाद में इंक्लूड नहीं की गई है, पंचनाद की कैटेगरी में नहीं आती है। हम लोगों ने देखा था कि पंजाब की पांचों नदियां जो हैं या पंजाब से बहने वाली जो पांचों नदियां हैं, ये सारी की सारी नदियां एक पर्टिकुलर पॉइंट पर जाके मिलती हैं जिसको पंचनाद बोला जाता है, और उसके बाद में इन सारी नदियों का कॉम्बिनेशन फिर एक और नदी में जाके गिरता है। अब ऑप्शंस कौन कौन से हैं हमारे पास, हमको ये बताना है कि इनमें से कौन सी नदी पंचनाद में इंक्लूडेड नहीं है। रवि, चेनाब, इंदस, झेलम। इसका सही जवाब हो जाएगा इंदस, क्योंकि हमको पता है कि चेनाब चेनाब हो गई और आपका झेलम हो गई, रवि हो गई, ब्यास हो गई, आ, ये सारी की सारी नदियां जो हैं आपस में मिलती हैं और अल्टीमेटली इन सबका कॉम्बिनेशन जो है उसके बाद में जाकर इंदस रिवर में गिरता है। ये सारी की सारी नदियां पंचनाद में मिलती हैं और उसके बाद थोड़ा सा आगे जाके ये सारा ये सारी की सारी नदियों का कॉम्बिनेशन इंदस रिवर में गिर जाता है। तो इंदस रिवर जो है पंचनाद में इंक्लूडेड नहीं है। ये ज़रूर है कि पंचनाद में मिलने वाली सारी नदियों का कॉम्बिनेशन इंदस में आके गिरता है। चलें अगला question, which of the following rivers flows in a rift valley. अब हमको ये बताना है कि इनमें से कौन सी नदी जो है एक रिफ्ट वैली में फ्लो करती है। ऑप्शंस हैं सोन, नर्मदा, यमुना या लीन या लूनी। इसका जो सही जवाब है वो हो जाएगा option number B, Narmada river जो है वो रिफ्ट वैली में फ्लो करती है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ का सही जवाब ऑप्शन नंबर बी। अगला, which of the following is the place of confluence of Alaknanda and Bhagirathi. अब हमको ये बताना है कि इनमें से कौन सी जो जगह है वहाँ पे अलकनंदा और भागीरथी आपस में मिलती हैं, कॉन्फ्लुएंस इनका होता है और उसके बाद में फिर इनके कॉम्बिनेशन को हम लोग गंगा बोलते हैं। यानी कि वो जगह जहाँ पे अलकनंदा रिवर और भागीरथी रिवर आके मिलती हैं और उसके बाद में फिर इनका कॉम्बिनेशन कहलाता है माँ गंगा या गंगा रिवर के, के नाम से उसको जाना जाता है। वो पर्टिकुलर जगह कौन सी है जहाँ पर इनका कॉन्फ्लुएंस होता है। ऑप्शन हैं विष्णु प्रयाग, रुद्र प्रयाग, कर्ण प्रयाग या देव प्रयाग। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, देवप्रयाग में आके मिलती हैं और उसके बाद फिर इनको गंगा के नाम से जाना जाता है। चले अगला question, state the differences between the following. अब अपने को कुछ डिफरेंसेस वगैरह बताने हैं, डिफरेंशिएट करना है कुछ चीज़ों के बीच में। जैसे पहला हमको रिवर बेसिन और वाटर शेड के बीच में जो है डिस्ट्रीब्यूट का, या रिवर शेड और रिवर बेसिन और वाटर शेड के बीच में हमको डिफरेंस करना है। तो बताते हैं, आप इसका जवाब ब्लॉक में भी दे सकते हैं, आप इसका जवाब चाहें तो अलग अलग भी दे सकते हैं, मगर क्योंकि हमको डिफरेंसेस बताने हैं तो ज़्यादा बेटर तरीका ये रहेगा कि आप <clears throat> ब्लॉक बना के या फिर एक पेज के ऊपर एक लाइन बना लीजिए इस तरीके से, एक तरफ लिखिए रिवर बेसिन और एक तरफ लिखिए वाटर शेड और उसके बाद जवाब दीजिए। ये ज़्यादा बेहतर तरीका जो है रहेगा इस तरीके से अगर आप जवाब देते हैं तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो हमको रिवर बेसिन और वाटर शेड के बीच में डिफरेंस बताना है। एक तरफ हम लोगों ने रिवर बेसिन लिख लिया, एक तरफ वाटर शेड लिख लिया और वो बेसिस जिसके ऊपर हम लोग डिफरेंस बताएंगे। तो सबसे पहले तो हम दोनों की मीनिंग देख लेते हैं। रिवर बेसिन का मतलब क्या होता है? The catchment of the large rivers are called river basins. सबसे पहले तो कैचमेंट क्या होता है इसको मैं एक बार आपको रिवाइज करा देता हूं, या वो बच्चे जिन्होंने चैप्टर के एक्सप्लेनेशन को नहीं देखा उनके लिए बता देता हूं। वो क्षेत्र जहां से एक नदी पानी लेकर आती है जिसको आगे लेकर जाके वो ड्रेन करेगी उसको कैचमेंट बोला जाता है। या फिर वो पर्टिकुलर एरिया जहां से नदी आपका फ्लो करती हुई आगे शुरू होती है, जहां से पानी लेकर आगे बढ़ रही है, वो सोर्स या वो प्राइमरी सोर्स वाटर का जहां से नदी जो है वाटर लेकर आ गया उसको ड्रेन कराती है, उसे कैचमेंट एरिया बोलते हैं। तो लार्ज जो रिवर्स होती हैं उनके कैचमेंट एरियाज, ऑब्वियसली बात उनके जो कैचमेंट एरियाज हैं वो भी काफ़ी बड़े होंगे। गंगा के, ब्रह्मपुत्र के, यमुना के, इन सब के कैचमेंट एरियाज अगर आप देख लोगे तो बहुत बड़े आएंगे निकल के। अब इसी की जगह अगर आप एक स्थानीय आपके शहर में बहने वाली या ज़िले में बहने वाली कोई नदी है जो कंपैरेटिवली बहुत छोटी है, उसको अगर आप कंपेयर करोगे तो उसका कैचमेंट एरिया उतना बड़ा नहीं आएगा। तो रिवर बेसिन का मतलब होता है वो लार्ज रिवर्स जो आपके बड़े इलाके को ड्रेन करती हैं, उनके कैचमेंट एरियाज, उनको हम लोग रिवर बेसिन के नाम से जानते हैं। इसी की जगह वाटर शेड क्या होता है, छोटी छोटी जो नदियां होती हैं, रिवेलेट्स हो गई या रिल्स हो गई, इस तरीके की जो छोटी नदियां होती हैं उनके जो कैचमेंट एरिया होते हैं उसको हम लोग वाटर शेड के नाम से जानते हैं। चलें अगला, river basins are large in area. वही बात जो मैंने बताया कि रिवर बेसिन्स एक बड़े क्षेत्र को जो है कवर करते हैं, बड़े क्षेत्र को ड्रेन करते हैं, तो रिवर बेसिन्स आपके बाय एरिया बड़े होते हैं और वाटर शेड जो है वो बाय एरिया छोटे होते हैं। चले पहला। दूसरा, आपको ये बताना है कि डेंड्राइटिक और ट्रेलिक, ट्रेलिस पैटर्न के बीच में क्या डिफरेंस है, या फिर डेंड्राइटिक और, और ट्रेलिस ड्रेनेज पैटर्न के बीच में क्या फर्क है, हमको ये बात बतानी है। सेम पैटर्न फॉलो करते हैं हम लोग, एक पेज पे एक तरफ डेंड्राइटिक लिख लेंगे, एक तरफ ट्रेलिस लिख लेंगे और बीच में बेसिस लिख लेंगे, जिसके बेसिस पे हम लोग दोनों के बीच में डिफ्रेंशिएट करने वाले हैं। तो डेंड्राइटिक ड्रेनेज पैटर्न क्या होता है? Dendritic drainage system is a drainage pattern resembling the branches of a tree is known as dendritic. यानी कि वो ड्रेनेज पैटर्न जिसमें आपका जो पानी इस तरीके से फ्लो करता है कि आपको ऐसा लगता है एक पेड़ की शाखाएं बन रही हैं, उसको डेंड्राइटिक drainage system बोला जाता है या डेंड्राइटिक ड्रेनेज पैटर्न बोला जाता है। देखें कुछ इस तरीके से, लेट से यहां से नदी बहना शुरू हुई, उसकी एक ब्रांच हो गई कुछ इस तरह से, फिर एक ब्रांच जो है उसमें से इस तरह से निकल के आ गई, एक ब्रांच इस तरह से आगे हो गई, फिर ये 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 ये, आप अगर इसको आप ऊपर से देखोगे तो ये आपके आपको एक पेड़ की शाख की तरह लगेगी या पेड़ की शाखाओं की तरह लगेंगी जिसके ऊपर पत्तियां नहीं लगी हुई हैं। तो ये जो सिस्टम है या फिर ये जो पैटर्न है इसको डेंड्राइटिक पैटर्न बोला जाता है या फिर डेंड्राइटिक ड्रेनेज पैटर्न के नाम से भी इसको हम लोग जानते हैं। अब इसी की जगह ट्रेलिस की बात कर लें तो ट्रेलिस वो ड्रेनेज पैटर्न होता है जिसमें प्राइमरी ट्रिब्यूटरीज किसी भी नदी में जो गिरती हैं वो एक दूसरे के पैरेलल फ्लो करती हैं और जो सेकेंडरी ट्रिब्यूटरीज होती हैं वो इन प्राइमरी ट्रिब्यूटरीज को ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 90 के एंगल पर ज्वाइन करती हैं। इसका एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। लेट्स से कि ये आपकी एक मेन नदी बह रही है और उसमें आके ये एक नदी इस तरह से गिरी, एक नदी यहां से गिरी, एक नदी यहां से गिरी, एक नदी यहां से गिरी, तो ये तो आपकी मेन रिवर हो गई और ये उसकी ट्रिब्यूटरीज हो गई, पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी। अब अपने को पता है कि जो ट्रिब्यूटरीज मेन नदी में आके डायरेक्टली गिरती हैं उसको क्या बोला जाता है, उसे बोलते हैं प्राइमरी ट्रिब्यूटरीज। तो यहां पर जो प्राइमरी ट्रिब्यूटरीज गिर रही हैं, ध्यान से देखिएगा, ये आपस में पैरेलल है, ये दोनों प्राइमरी ट्रिब्यूटरीज आपस में पैरेलल है, ये दोनों प्राइमरी ट्रिब्यूटरीज आपस में पैरेलल है।
अब सेकेंडरी ट्रिब्यूटरीज किसको बोलते हैं? सेकेंडरी ट्रिब्यूटरीज उसको बोलते हैं जो प्राइमरी ट्रिब्यूटरी में आके गिरती है और इनडायरेक्टली आपके मेन रिवर में जाती है, है ना। जैसे कि सपोज कर लीजिए एक नदी है, वो आके इसमें गिर गई, तो अल्टीमेटली इसका पानी इसमें गिरा और इसका पानी फिर इसमें गिरेगा, तो इनडायरेक्टली हम लोग कह सकते हैं इसका पानी इस नदी में जा रहा है, या फिर यूं बोल सकते हैं कि ये जो आपकी नदी है ये इस नदी की सेकेंडरी ट्रिब्यूटरी है। तो इस तरीके का आपका ड्रेनेज पैटर्न जिसमें सेकेंडरी ट्रिब्यूटरीज प्राइमरी ट्रिब्यूटरी को ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 90 के एंगल पर या परपेंडिकुलर ज्वाइन करती हैं, मतलब कुछ इस तरीके से अगर आके इसमें सेकेंडरी ट्रिब्यूटरीज गिर रही होती हैं, आ, इनकी जो नदियां हैं इनमें सेकेंडरी ट्रिब्यूटरीज गिर रही होती हैं, और ये सारी की सारी फिर जो आपकी ट्रिब्यूटरीज हैं ये आपका फिर मेन ट्रिब्यूटरी, आपके जो मेन रिवर है उसमें जब जाती हैं तो प्राइमरी ट्रिब्यूटरीज एक दूसरे के पैरेलल हो जाएं। इस तरीके के ड्रेनेज पैटर्न को हम लोगों ने क्या बोला है, इस तरीके के ड्रेनेज पैटर्न को हम लोगों ने बोला है ट्रेलिस। बस वही डेफिनेशन लिखी हुई है कि when the primary tributaries of river flow parallel to each other and secondary tributaries join them at right angle, the, the, uh, the pattern is known as trellis. चले आगे बढ़ते हैं। इसका जो आ, अब इसमें हमको और डिफरेंसेस वगैरह की बात कर लें, इसमें और कुछ एग्जांपल्स वगैरह हम लोग देना चाहें तो ड्रेनेज पैटर्न जो आपको नॉर्दर्न प्लेन्स में देखने को मिलता है, जो नॉर्थ के आपके इलाके हैं वहां पर जो आपको ड्रेनेज पैटर्न देखने को मिलता है, प्राइमरीली आपको डेंड्राइटिक ड्रेनेज पैटर्न जो है वो देखने के लिए मिलता है। इसी का उलट अगर आप हिमालयन माउंटेन रेंजेस में चले जाएंगे या फिर ईस्टर्न रेंजेस में चले जाएंगे, पूर्वांचल में यानी कि नॉर्थ ईस्ट के जो हिल्स हैं वहां पे चले जाएंगे, वहां जो पैटर्न देखने को मिलता है वो काफी हद तक जो है ट्रेलिस को रिजेंबल करता है। ये याद, या, याद रख सकते हैं। और साथ ही साथ अगर चाहें तो एक छोटा सा आप एक रफ डायग्राम भी जो है साथ में बना सकते हैं सबसे लास्ट में। अब जैसे अपन ने बता दिया कि नॉर्थ के प्लेन्स में जो है आपको डेंड्राइटिक पैटर्न देखने को मिलता है, उसके बाद में इस ब्लॉक को एक्सटेंड कर कर डेंड्राइटिक का जो है डायग्राम भी जो है फ्री हैंड आप ले बना देना चाहिए, लेबल डायग्राम। इसी तरीके से यहाँ पे ट्रेलिस के बारे में बता के कि आपको पूर्वांचल के इलाकों में और हिमालय के माउंटेन में मिलता है, उसके बाद में इसका भी जो डायग्राम है यहाँ पे आपको बना देना चाहिए, तो एक आध नंबर आपको एक्स्ट्रा मिल सकता है, या फिर कम से कम यह है कि आपके नंबर्स वगैरह अगर वो एक्स्ट्रा नहीं देगा तो जितने हैं उतने उतने आपके नंबर्स वगैरह जो हैं, जितने नंबर वो दे रहा है कम से कम उसमें से वो काटेगा नहीं। चले, तो इस तरीके से जो है ये आपका जवाब बनकर तैयार होता है। आप इसके बाद पूछा गया है कि रेडियल और सेंट्रीपिटल ड्रेनेज पैटर्न में क्या फर्क है वो बताइए। तो फिर हम लोग उसी पैटर्न को फॉलो करेंगे, एक कागज के एक के बीच में लाइन खींच के एक तरफ रेडियल एक तरफ सेंट्रीपिटल, और दोनों का एक्सप्लेनेशन बताएंगे। ध्यान से सुनिएगा, ये तरीका मैं इस्तेमाल कहाँ करता हूँ, जहां पर आपको दोनों के बीच में कंपैरिजन पूछा गया। अगर इनकी अलग अलग डेफिनेशंस पूछी गई होती हैं तो फिर आप सिंपल एक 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 करके दोनों की डेफिनेशन लिखकर भी अपना काम चला सकते थे, मगर क्योंकि उन्होंने डिफरेंसेस पूछे हैं या कंपैरिजन पूछा है तो हम लोग ये काम कर रहे हैं। ठीक है जी, रेडियल ड्रेनेज पैटर्न हो गया और सेंट्रीपिटल ड्रेनेज पैटर्न। सबसे पहले मीनिंग के बेसिस पे देख लेते हैं। जब आपका रिवर एक हिल वगैरह से एक हिल से ओरिजिनेट होता है और हर डायरेक्शन में फ्लो करता है तो जो पैटर्न बनकर तैयार होता है उसको हम लोग कहते हैं रेडियल। और इसी तरीके से इसी का उल्टा जब होता है कि एक कई सारे रिवर्स वगैरह अलग अलग डायरेक्शन से आके एक पर्टिकुलर पॉइंट, एक पर्टिकुलर लेक या फिर एक डिप्रेशन में आकर अगर जुड़ते हैं या फिर मिलते हैं तो इसको बोला जाता है सेंट्रीपिटल पैटर्न। मतलब ये कि अगर एक पर्टिकुलर पॉइंट है और यहाँ से आपका रिवर जो है वो फ्लो करके इस डायरेक्ट अलग अलग डायरेक्शन में जा रहा है तो ये कहलाता है आपका रेडियल। और इसी का उल्टा अगर ये इस तरीके से हो रहा है कि आपका अलग अलग डायरेक्शन से स्ट्रीम आके एक पर्टिकुलर पॉइंट पे इकट्ठी हो रही है तो उसको बोला जाता है सेंट्रीपिटल। रेडियल पैटर्न आपको कहाँ देखने के लिए मिलता है? रेडियल रेडियल पैटर्न पैटर्न आपको देखने के लिए मिलता है जब किसी पर्टिकुलर रिवर के टॉप से या फिर ऑलमोस्ट जो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट हम कह सकते हैं उसके एसेंट से जो है आपका अगर कोई रिवर वगैरह का ओरिजिन ओरिजिन शुरू होता है, फिर कोई नदी या कोई झरना जो है बहना शुरू शुरू करता है, तो फिर वो जो है मोर और लेस एक आपका रेडियल पैटर्न जो है उसको एक्वायर कर लेता है। सेंट्रीपिटल पैटर्न कहाँ होता है? जहां पर एक अलग अलग डायरेक्शन से वाटर फ्लो करके एक वैली के सेंटर की तरफ जा रहा हो तो वहां पर आपको सेंट्रीपिटल पैटर्न बनता हुआ समझ में आता है। चले आगे, the river originating from the Amarkantak range present a good example of it. Amarkantak की पहाड़ियों से जो आपके रिवर्स ओरिजिनेट होते हैं वहां पर आपको रेडियल पैटर्न का अच्छा एग्जांपल देखने के लिए मिलता है। और सेंट्रीपिटल ड्रेनेज की बात की जाए तो राजस्थान की जो सांभर लेक है वो एक बहुत बढ़िया एग्जांपल हम लोग मान सकते हैं सेंट्रीपिटल ड्रेनेज पैटर्न का। चलो आगे, अगला है डेल्टा एंड एस्चुअरी। फिर वही हम लोग क्लासिफिकेशन करेंगे, एक तरफ डेल्टा एक तरफ एस्चुअरी। शेप के बेसिस पे delta is a triangular land mass formed by depositional alluvium of the alluvium at the mouth of the river. Estuary is the sunken mouth of the river where the river meets the sea, forming the tunnel shaped zone where saline and fresh water mix. तो डेल्टा मोर और लेस एक ट्रायंगुलर शेप का लैंड मास होता है। ऐसा भी नहीं कि एग्जैक्ट ट्रायंगल बन जाए, मगर वो पर्टिकुलर जगह जहां पे नदी कई सारी आपकी डिस्ट्रीब्यूटरीज में टूट जाती है समुद्र में गिरने के पहले, वहां पर प्राइमरीली ये देखा गया है कि मोर और लेस एक ट्रायंगुलर शेप जैसी जो है एक शेप या फिर एक स्ट्रक्चर बनके तैयार होता है। इसको हम लोग क्या बोलते हैं? इसको हम लोग बोलते हैं डेल्टा। अब जरूरी नहीं है कि एग्जैक्टली एक बहुत बढ़िया ट्रायंगल बने, मगर मोर और लेस एक ट्रायंगुलर शेप आपको देखने को मिलता है। एस्चुरी की कहानी अलग, एक छोटा सा जो है नैरो आपका पैटर्न बनता है, एक छोटा सा नैरो जो है पैसेज बनता है जिसके थ्रू आपका मेन रिवर समुद्र में गिरता है। एंड इसको आप इस तरह से कह सकते हैं कि इस पर्टिकुलर पैसेज के थ्रू आपका मीठा और खारा पानी जो है आपस में मिलता है। और इस तरीके के जोन जहां पे भी बनते हैं वहां पे हमको इस तरीके के जोन्स वगैरह जहां भी बनते हैं वहां पर आपको एक खास तरीके का खास तरीके का वेजिटेशन देखने को मिलता है जिसको हम लोग कहते हैं मैंग्रोव्स। चल आगे बढ़ते हैं। Delta, they are formed on the tideless sea coast near the mouth of the river where sediments brought by the river is deposited. Delta का फॉर्मेशन खास तौर पे आपको इस तरीके के सी कोस्ट पे देखने को मिलता है जहां पे जनरली टाइड्स नहीं आते, यानी कि जहां पे ज्वार भाटे नहीं आते हैं, हाई टाइड और लो टाइड अगर जहां पे नहीं आते हैं वहां पर आपको डेल्टा फॉर्मेशन ज्यादा प्रोमिनेंटली होते हुए दिखता है। यहाँ पर अब क्योंकि हाई टाइड और लो टाइड नहीं आ रहे, वाटर में बहुत ज्यादा मूवमेंट नहीं है, तो जो सेडिमेंट्स लेकर आए जाते हैं वो डिपॉजिट होते रहते हैं और उसके चलते फिर ये पूरा आपका एक रिवर जो है वो कई सारी डिस्ट्रीब्यूटरीज में टूटती है और इस तरीके का पैटर्न डेवलप होता है। एस्चुरी की बात कर ली जाए तो they are result of strong currents and high tides at the mouth of river where no deposition take place. अब यहाँ पर क्या हो रहा है एस्चुरी के केस में, क्योंकि यहाँ पे खूब आपके टाइड्स आते हैं तो जनरली डिपोजिशन वगैरह हो नहीं पाएगा, जो भी आपका नदी वगैरह अपर स्ट्रेचेस से जो भी चीजें बहा कर ला रही है वो सब कुछ डिपॉजिट नहीं कर पाएगी, जो भी डिपॉजिट करेगी हाई टाइड लो, लो टाइड के साथ में इधर उधर होता रहेगा, कहीं पे वो सेटअप नहीं हो पाएगा। यहाँ पर जनरली आपके स्ट्रॉन्ग करंट्स आते हैं और हाई टाइड और लो टाइड्स वगैरह के चलते यहाँ पर इस तरीके का पैटर्न डेवलप होता है कि एक छोटा सा नैरो पैसेज जिसके तहत आप समुद्र से जाके जुड़ते हो and sweet water and salt water का आपस में कॉम्बिनेशन होता हुआ आपको दिखता है। तो ये जो चीज़ है ये एस्चुरी कहलाती है। चलें आगे बढ़ते हैं। डेल्टा की बात की जाए तो ये रिच एग्रीकल्चरल ग्राउंड होते हैं, यहाँ पर आपका बढ़िया खेती बाड़ी की जा सकती है और यहाँ पे पैदावार खूब होती है क्योंकि उर्वरा क्षमता जो होती है आपकी ज़मीन की वो काफ़ी ज़्यादा होती है। एस्टरी की बात करें तो ये फिशिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा रिच ग्राउंड्स होते हैं और इनलैंड ट्रांसपोर्टेशन वगैरह के लिए भी सुटेबल होते हैं। अब इंडिया में जो आपकी पेनिनसुला में रिवर्स वगैरह बहती हैं वो सारी की सारी डेल्टा बनाती हैं। कृष्णा हो गई, कावेरी हो गई, महानदी हो गई, गोदावरी हो गई, ये सारी की सारी नदियाँ डेल्टाज बनाती हैं, आपको समझ में आती हैं। एस्टरी की बात की जाए तो नर्मदा और ताप्ती जो हैं या नर्मदा और तापी जो हैं ये रिवर्स एस्चुरी बना एस्चुरी बना, बनाते हुए अरेबियन सी में गिरती हैं। चल आगे नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसमें अब हमको आ, आ, कोई पर्टिकुलर हमको जो है आपका डिस्क्राइब करना है, अब यहाँ पे कंपैरिजन वगैरह नहीं करना, अब सीधे सीधे क्वेश्चन हैं, अब उनके आंसर वगैरह हमको देने हैं। चले देखते हैं सर। तो पहला क्वेश्चन है, what are the socio economic advantages of interlinking of rivers in India. तो इंडिया में जो अलग अलग रिवर्स हैं उनको अगर हमने आपस में इंटरलिंक किया तो उसके क्या क्या सामाजिक और क्या क्या आर्थिक फायदे होंगे, सोशल पॉइंट ऑफ व्यू से क्या क्या एडवांटेजेस होंगे और इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से क्या क्या एडवांटेजेस होंगे, इस पर बात करेंगे। तो सबसे पहले तो अब इसका जवाब हम लोग इस तरह से देंगे कि इसकी ज़रूरत क्यों पड़ गई और उसके बाद में फिर इसके एडवांटेजेस वगैरह बताएंगे। अब देखिए यहाँ पर सवाल में यह बोला गया है कि आप थर्टी वर्ड्स में इसका जवाब दीजिए, तब आपको इसका एक्सप्लेनेशन देने की ज़रूरत नहीं है कि इंटरलिंकिंग क्या होती है, तब आप डायरेक्ट इसके एडवांटेजेस गिना सकते हैं। मगर मैं आपको ये बता रहा हूँ कि अगर आपको आंसर राइटिंग करनी है, लॉन्ग आंसर के पॉइंट ऑफ व्यू से भी अगर ये सवाल, अगर ये क्वेश्चन पूछा जाता है तो फिर इसका जवाब कैसे देना है। तो सबसे पहले डिफाइन कर दीजिए कि इंडिया में जो है नदियाँ दो तरीके की हैं, एक तो पेरिनियल हैं जिनमें साल भर जो है एक ही जैसे लेवल पर मोर और लेस एक ही जैसे लेवल पर आपको पानी देखने के लिए मिलता है। दूसरी पेनिनसुलर रिवर्स हैं जिसमें सीजनल वेरिएशंस काफी ज्यादा होते हैं, बारिश के मौसम में पानी आता है, एक मेजर या फिर यूं बोलूं कि मेजर सोर्स ऑफ जो वाटर है वो आपका मानसून है, और उसके बाद जैसे जैसे गर्मी की तरफ हम लोग आगे बढ़ते हैं तो वाटर के लेवल में अच्छी खासी कमी देखने को मिलती है। पहले तो आप ये डिफाइन कर दीजिए कि पेरिनियल रिवर्स वो हैं जिसमें साल भर जो है आपको वाटर देखने के लिए मिलता है, मोर और लेस सेम लेवल पर देखने के लिए मिलता है। पेनिनसुलर रिवर में भी अब ऐसा नहीं है कि कृष्णा कावेरी गोदावरी सूख जाती हैं, मगर हाँ पानी का लेवल कम होता है कंपैरेटिवली, गर्मी का मौसम जैसे जैसे आएगा आपको कमी देखने को मिलती है। Rivers of India bear a large amount of water every year, but it, its distribution is not equal from the point of view of time and place. Most of the water gets wasted in floods during rainy season.
तो इसमें तो देखिए कोई शक की बात नहीं है, हिंदुस्तान के रिवर्स में बहुत बड़ी मात्रा में पानी जो है आपको साल भर देखने के लिए मिलता है। और मगर प्रॉब्लम बस ये है कि इसका जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो इक्वल नहीं है, कहीं पर बहुत ज़्यादा है, एक्सेस से ज़्यादा है, कहीं पर जितनी ज़रूरत है उतना पानी आपको देखने को नहीं मिलता। तो अब होता क्या है कि किसी रिवर में ज़रूरत से ज़्यादा पानी है कि कहीं पर जो है पानी उतनी ज़्यादा मात्रा में नहीं है, तो कहीं पर जो है आपको पीरियोडिक फ्लड्स वगैरह देखने को मिलते हैं रेनी सीजन में, जैसे असम में हर साल आपको पता है फ्लड आना है। इसी तरीके से आपके साउथ में कभी बहुत ज़्यादा बारिश हो गई तो वहाँ पे फ्लडिंग हो जाती है, नॉर्थ में कई जगहों पे बहुत एक्सेस में बारिश हो गई तो वहाँ फ्लडिंग हो जाती है। तो हर साल हमको पता है कि कहीं ना कहीं आपका जो है या तो इस एक्सेस वाटर के चलते कहीं ना कहीं फ्लड आना है और कहीं ना कहीं ड्रॉट पड़ जाना है। इससे होता यह है कि जान का और प्रॉपर्टी का, जान का और माल का, लाइफ और प्रॉपर्टी का बहुत नुकसान होता है, एग्रीकल्चर का बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। तो ये जो सिचुएशन है ये बहुत आप कह सकते हैं पैराडॉक्स है, पैराडॉक्सिकल है। ये सिचुएशन बहुत ज़्यादा जो है एक चिंताजनक स्थिति में हमको लेकर जाती है कि ये क्या बात हुई, हिंदुस्तान की नदियां जो हैं पानी से लबालब भरी हुई हैं, मगर क्योंकि हम इनका मैनेजमेंट सही तरीके से नहीं कर पा रहे तो कहीं पर ज़बरदस्त फ्लड आ रहे हैं और बड़ी मात्रा में जान और माल का नुकसान हो रहा है, और कई जगहों पर अकाल पड़ रहा है और इसके चलते भी जान और माल का नुकसान हो रहा है, और दोनों कंडीशंस में एग्रीकल्चर और लोग और बाकी सब लोग, बाकी सारी चीज़ें जो है उस पर असर पड़ रहा है। तो ऐसी चीज़ में ऐसी परिस्थिति में अब किया क्या जाए, इसका जवाब जो है वो निकल कर आता है इस सवाल में जो हमसे पूछा गया है वो है इंटर इंटरलिंकिंग ऑफ रिवर्स के कंसेप्ट में। और यहाँ से जो है हमको फिर ये पर्टिकुलर बात समझ में आती है कि इस परिस्थिति से अगर निकलना है तो रिवर इंटरलिंकिंग एक रामबाण इलाज साबित हो सकती है, एक पैनाकिया जो है उसके रूप में हमारे पास में आ सकती है। Therefore, if a river are connected to each other through canals, then the problem of floods and droughts uh, will get solved. तो अब इस तरीके की जो परिस्थितियां हैं इससे बचने के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, कैनल्स वगैरह की मदद से या फिर आपका कैनल्स वगैरह की मदद से, इनफैक्ट अब तो पाइपलाइंस का भी इस्तेमाल किया जा रहा है, इन सब की मदद से अगर हम लोग रिवर्स को ऐड करते हैं, आपस में जोड़ते हैं, तो ये प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है। जहां पर आपका एक्सेस आपका वाटर है उन नदियों से उन पर्टिकुलर नदियों में पानी लाया जा सकता है जहां पर उतना ज्यादा पानी नहीं है। इससे एक तो एक जगह पे एक्सेस वाटर के चलते जो फ्लडिंग होनी थी वो नहीं होगी, उससे जान मान का, जान और माल का नुकसान बचेगा। और ऐसी जगह जहां पे ड्रॉट आ रहा था वो ड्रॉट नहीं आएगा, वहां पे लोगों के पास में कम से कम पीने का और आपकी बेसिक जरूरतें पूरी करने का पानी रहेगा। इस तरीके से हम लोग इस समस्या से बच सकते हैं। ड्रिंकिंग वाटर की जो प्रॉब्लम है उससे बच सकते हैं, बिलियंस ऑफ रुपीस जो है वो बचा सकते हैं, प्रोडक्टिविटी जो है वो इंप्रूव हो सकती है और साथ ही साथ हमारे फार्मर्स की इकोनॉमिक कंडीशन जो है उसमें भी आपको तरक्की या बेहतरी होती हुई समझ में आती है। चले आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं सर। तो जो क्वेश्चन है वो है what write three characteristics of peninsular river. हमको पेनिनसुलर रिवर की तीन कैरेक्टरिस्टिक्स या चारित्रिक विशेषताएं बतानी है, इनकी क्या खासियत या स्पेशलिटीज हैं हमको ये डिस्कस करनी है। सबसे पहला तो ये कि ये जो रिवर्स हैं पेनिनसुलर प्लेट्यू और सेंट्रल हाईलैंड्स में ओरिजिनेट होते हैं।
They are seasonal as it depends on monsoon rainfall. They reflect superimposed type of drainage pattern and rejuvenated result, uh, and, and rejuvenated resulting in trellis, radial and rectangular pattern. तो पहली चीज तो इन रिवर्स की यह है कि ये सीजनल है एंड डिपेंड करते हैं मानसून रेनफॉल पे। इसका ये मतलब नहीं है कि ये नदियां सिर्फ कुछ मौसम में बहती हैं और बाकी मौसम में सूख जाती हैं। इसका मतलब ये बनता है कि इसमें वाटर लेवल जो है काफ़ी ज़्यादा कम हो जाता है। कुछ नदियां ऐसी भी हैं जो सिर्फ आपका कुछ ही कुछ महीने बहती हुई समझ में आती हैं, मगर वो बहुत छोटे रास्ते कवर करती हैं या उनका जो लेंथ होती है वो ज़्यादा नहीं होती। या फिर ये नदियां इस तरीके की हैं जो जिनके बारे में हमको पहले से पता है कि वो सीजन टू सीजन बहती हैं, उनको हम लोग जनरली पेनिनसुलर रिवर में काउंट भी नहीं करते हैं। कई बार कई बार काउंट करते हैं तो उनको रिल्स के रूप में काउंट करते हैं या रेवुलेट्स के रूप में में काउंट करते हैं। पेनिनसुलर रिवर में आपकी जो बड़ी बड़ी नदियाँ हैं वो सारी की सारी आ जाती हैं, कृष्णा, कावेरी, गोदावरी, नर्मदा, तापी, ये सारी की सारी नदियाँ जो हैं इसमें आ जाती हैं, महानदी वगैरह। इनमें पानी कम ज़रूर होता है, ये याद रखिएगा। इस अगर हम लोग ये बोलते हैं कि ये ये पर्टिकुलर रिवर सीजनल है, इसका ये मतलब नहीं है कि इनमें गर्मियों के मौसम में या साल भर पानी नहीं मिलता। इसमें बस इतनी सी बात है कि एक पर्टिकुलर मौसम में एक पर्टिकुलर मौसम में इनमें पानी जो है आपका आता है, या फिर एक पर्टिकुलर मौसम जो है इनके लिए वाटर का मेन सोर्स होता है, और बाकी फिर जैसे जैसे उस मौसम से हम दूर जाते जाते हैं वैसे वैसे वाटर का लेवल कम होता चला जाता है। तो ये रिवर पेनिनसुलर प्लेट्यू में और सेंट्रल हाईलैंड में ओरिजिनेट होती हैं। पहली बात, मानसून की जो रेनफॉल है उसके ऊपर डिपेंड करती हैं अपने वाटर के मेन सोर्स के लिए, एंड साथ ही साथ इसमें जो फ्लोज हमको देखने को मिलते हैं वो सुपर इम्पोज्ड ड्रेनेज पैटर्न्स वगैरह देखने को मिलते हैं, जिनके रेजुविनेशन के चलते कई सारे अलग अलग पैटर्न्स तैयार हुए हैं। ट्रेलिस हो गया, रेडियल हो गया, रेक्टेंगुलर पैटर्न्स वगैरह, ये सब आपको देखने को मिलते हैं। बट मोर और लेस ये सुपर इम्पोज्ड ड्रेनेज पैटर्न और उनके रेजुविनेशन के रिजल्ट्स में जो है निकल कर आए हुए हैं, ठीक है। These rivers are smaller, having fixed courses as well and well adjusted valleys. Their catchment uh, areas is relatively smaller basin. These rivers are old rivers with graded profile. अब ये रिवर्स की एक और खासियत है वो ये है कि इनके कोर्स वगैरह फिक्स हैं। जैसे ब्रह्मपुत्र अपना कोर्स बदलती रहती है उस तरीके से। अब ये नहीं है कि ब्रह्मपुत्र हो गई या फिर इस तरीके की दूसरी जो आपकी हिमालयन रिवर्स हो गई जो लगातार अपना कोर्स चेंज करती रहती हैं, उसकी तरह यहाँ पे हो रहा हो। यहाँ पर इनका कोर्स फिक्स्ड है, ये एक ही पर्टिकुलर कोर्स में लगातार जो है बह रही हैं, लगातार हजारों सालों से आपको उसी तरीके से बहती हुई उसी रास्ते उसी कोर्स पे समझ में आ रही हैं। इस पूरे रास्ते में आपको वैलीज और बाकी सारी चीज़ें उसके अनुसार एडजस्ट करती हुई दिखती हैं। समझ में आता है कि उस पूरे के पूरे आपके लैंडफॉर्म ने इस पर्टिकुलर रिवर के एक फिक्स्ड पैटर्न में फ्लो करने और एक, एक फिक्स्ड पाथ पे फ्लो करने के चलते अपने आप को उस हिसाब से एडजस्ट कर लिया। वो पूरा का पूरा आपका जो लैंडफॉर्म है उससे उसके अकॉर्डिंगली इन्फ्लुएंस हुआ है। इनके कैचमेंट भी कंपैरेटिवली स्मॉल होते हैं, कैचमेंट एरिया, और इनके बेसिन भी उतने ज़्यादा बड़े नहीं होते। साथ ही साथ क्योंकि ये बहुत पुरानी नदियां हैं, काफ़ी वक्त से बह रही हैं, हिमालय की रिवर्स वगैरह के पहले से जो है आपको इनका ये बहती हुई दिखती हैं। इनके हमारे पास प्रमाण है कि हिमालय के हिमालयन रिवर से ज़्यादा पुरानी है। तो यहाँ पर इस, इसके चलते आपको प्रोफाइल वगैरह भी जो है इनकी ग्रेडेड देखने को मिलती है। वो सारे मैच्योर फीचर्स आपको समझ में आते हैं जो एक पर्टिकुलर रिवर काफ़ी अगर हज़ारों सालों से बह रही है उसमें अगर वो देखने को मिलते हैं, वो सारे के सारे फीचर्स आपको यहाँ पर समझ में आते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number fourth, answer the following question in not more than 125 words. अब इस सवाल का जवाब 125 वर्ड या उससे ज़्यादा में हमको नहीं देना है। पहला, what are the important characteristic features of North Indian rivers, how are they different from peninsular rivers. तो अब हमको नॉर्थ इंडियन रिवर्स की कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स पे बात करनी है, प्लस ये किस तरीके से पेनिनसुलर रिवर से डिफर करती हैं उनके बारे में बात करेंगे। पहला, तो पहली बात तो ये है कि नॉर्थ इंडियन रिवर्स में से मेजर रिवर्स का ओरिजिन जो है वो हिमालयन माउंटेन रेंजेस में होता है एंड जनरली इनमें से मैक्सिमम किसी ना किसी ग्लेशियर से अपना उद्गम पाती हैं, किसी ना किसी ग्लेशियर से इनकी शुरुआत होती है। इनके नेचर की बात की जाए तो ये पेनिनियल है, ये सीजनल नहीं है, क्योंकि इनमें पानी के कई सारे सोर्सेज हैं। एक तो मानसून का वाटर है जो आएगा, उसके चलते इनमें पानी भरना है, इन उनके उसके चलते जो है इनमें पानी का लेवल बढ़ेगा। मगर इसके अलावा ग्लेशियर की मेल्टिंग भी एक इंपॉर्टेंट सोर्स है वाटर का, एंड आपका स्नोफॉल जो होती है वो भी एक बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर हो जाता है, जिसके चलते ये नदियां साल भर लबालब भरी रहती हैं एंड इनमें वाटर का लेवल मोर और लेस सेम रहता है। पेनिनसुलर रिवर में वाटर का लेवल जैसे जैसे आप बारिश के मौसम से दूर जाओगे थोड़ा कम होता चला जाता है, मगर इनमें अगर आप देखोगे तो मोर और लेस वाटर का लेवल सेम उतना ही बना रहता है। ड्रेनेज पैटर्न की बात की जाए तो ये एंटी इनमें से काफ़ी सारी नदियां एंटीसीडेंट हैं और कंसिक्वेंटली इनमें डेंड्राइटिक पैटर्न डेवलप हो जाता है जब ये प्लेन्स में एंटर करती हैं। नेचर की बात की जाए तो एक तो उनके कोर्सेज बहुत लंबे हैं एंड ये रग माउंटेन्स वगैरह से फ्लो करती हैं, काफ़ी बड़े लेवल पर इरोजनल और डिपोजिशनल एक्टिविटीज़ वगैरह ये परफॉर्म करवाती हैं जब तक ये पहाड़ों में रहती हैं। जैसे ये आपके मैदानी इलाके में उतरती हैं तो वैसे ही आपको meandering capabilities and meandering tendencies and shifting courses देखने को मिलते हैं। ये मियांडर्स बनाती हुई जाती हैं इस तरीके से, ट्विस्ट एंड टर्न्स लेते हुए, मियांडर्स बनाते हुए, प्लस अपना जो कोर्स है उसको शिफ्ट करते हुए एक से दूसरी जगह जाती हुई आपको समझ में आती हैं। कैचमेंट एरिया की बात की जाए, बहुत ज़्यादा बड़े कैचमेंट एरियाज होते हैं। इंदस की बात कर ली जाए, गंगा की बात कर ली जाए, ब्रह्मपुत्र की बात कर ली जाए, इस तरीके की जो रिवर्स इनके कैचमेंट्स बहुत ज़्यादा हैं, बहुत ज़्यादा बड़े हैं। एंड एज की बात की जाए तो पेनिनसुलर प्लेट्यू की जो रिवर्स हैं उसके कंपैरिजन में काफ़ी ज़्यादा यंग होती हैं, काफ़ी ज़्यादा यंग है, अभी भी अपने यूथफुल स्टेजेस में है। एंड यहाँ पर आप कह सकते हैं कि अभी भी इनके जो अलग अलग लैंड फॉर्म्स के फॉर्मेशन वगैरह जो है वो चल रहे हैं। हमको पेनिनसुलर रिवर में ये देखने के लिए मिलता है कि उनके आस, क्योंकि रिवर एक पर्टिकुलर कोर्स पे हजारों सालों से बह रही है तो उसके आसपास के लैंड फॉर्म ने अपने आप को उसके हिसाब से एडजस्ट कर लिया है। यहाँ पे मगर अभी भी लैंड और उसमें ज़्यादा चेंजेस वगैरह आपको उस लैंड फॉर्म में आते हुए नहीं दिखते, मगर यहाँ पर अभी भी लैंड फॉर्म वगैरह में चेंजेस वगैरह चल रहे हैं, वैलीज अभी भी डीप हो रही हैं, अभी भी आपको लैंडस्लाइड यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलते हैं। तो काफ़ी ज़्यादा आप कह सकते हैं कि जियोमॉर्फो जियोमॉर्फोलॉजिकल एक्टिविटीज वगैरह चल रही हैं। इनफैक्ट हिमालय की जो है उसकी भी हाइट धीरे धीरे अभी भी बढ़ रही है, कंटिन्यूएशन में चल रही है वो पूरी प्रक्रिया, तो वो सारा असर भी आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलता है। अब अगर डिफरेंस की बात की जाए पेनिनसुलर रिवर से, तो तीन चार पॉइंट्स हैं जिसके बेसिस पे हम लोग डिफरेंस कर सकते हैं। पहला तो ओरिजिन के बेसिस पे कर सकते हैं। पेनिनसुलर रिवर आपका इंडिया की जो पेनिनसुलर प्लेट्यू और सेंट्रल हाईलैंड है उसमें ओरिजिनेट होती हैं, ये सारी की सारी हिमालय में ओरिजिनेट हो रही हैं। दूसरा नेचर की बात कर ली जाए तो पेनिनसुलर रिवर्स को सीजनल माना जाता है क्योंकि वो आपका मानसून के ऊपर या मानसून की रेनफॉल पर डिपेंड करती हैं अपने फ्लो के लिए। ये पेरिनियल हैं क्योंकि ग्लेशियर की और की मेल्टिंग वगैरह के थ्रू और स्नोफॉल के थ्रू जो आइस आएगी उसके थ्रू भी इनमें वाटर इकट्ठा होता रहता है। ड्रेनेज की बात की जाए तो पेनिनसुलर रिवर्स में आपको सुपर इम्पोज ड्रेनेज देखने के लिए मिलता है जिसका रिजुविनेशन होता है, जिसके नतीजे में ट्रेलिस, रेडियल और रेक्टेंगुलर पैटर्न डेवलप होते हैं। मगर आपकी अगर अगर हम लोग हिमालयन रिवर्स की बात करें तो उसमें हमको जनरली जनरली जो है डेंड्राइटिक पैटर्न ही देखने के लिए मिलता है। नेचर की बात की जाए तो ये रिवर्स कंपैरेटिवली छोटी हैं, इनके कोर्सेज फिक्स्ड हैं और इनकी वैलीज वगैरह ने बहुत अच्छे से एडजस्ट कर लिया है। और अभी हमने जस्ट देखा कि यहाँ पर अभी भी रैलीज वैलीज वगैरह की फर्दर डीपनिंग हो रही है, फॉर्मेशन वगैरह चल ही रहा है, ठीक है। कैचमेंट एरिया कंपैरेटिवली छोटा होता है और एज की बात की जाए तो ये बहुत ज़्यादा पुरानी है। हिमालयन रिवर्स के कंपैरिजन में ये नदियाँ बहुत पुरानी हैं और अपने बेस लेवल तक पहुंच चुकी हैं। चलें अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, suppose you are travelling from Haridwar to Siliguri along the foothills of Himalayas. Name the important rivers you will come across. Describe the characteristics of any one of them. सवाल ये पूछा गया है कि अगर आप हरिद्वार से सिलीगुड़ी तक जाते हैं फुटहिल्स ऑफ द हिमालयाज में, यानी कि हिमालय की तराई का तराई में जो आपके रास्ते हैं उसके उस पर्टिकुलर रास्ते को लेते हुए हरिद्वार से अगर सिलीगुड़ी तक ट्रैवल करते हैं तो फिर आपको ये बताना है एक तो कौन कौन सी इंपॉर्टेंट नदियां जो हैं रास्ते में पड़ेंगी और उनमें से किसी एक पर्टिकुलर नदी की कैरेक्टरिस्टिक्स को आपको डिफाइन करना है। इसका जवाब यह है कि जब हम हरिद्वार से सिलीगुड़ी तक हिमालय के दर्रे, हिमालय के जो फुट हिल्स हैं उसके उस पर चलेंगे या फिर हिमालय की जो तराई है उस रास्ते को लेते हुए चलेंगे तो कई सारी नदियां हमारे रास्ते में आएंगी। टोंस एक नदी है, गोमती है, सरयू है, रामगंगा, शारदा, गंडक, ओल्ड गंडक, कमला, भागीरथी, कोसी एंड सबसे इंपॉर्टेंट गंगा। ये सारी नदियां जो हैं रास्ते में आपको देखने के लिए मिलेंगी। अब इनमें से एक पर्टिकुलर नदी की कैरेक्टरिस्टिक बतानी है तो सबसे इंपॉर्टेंट नदी जो जिसके ऊपर पूरा इंडियन सिविलाइजेशन डिपेंड करता है उसी से हम लोग अपनी बातचीत शुरू करते हैं, वो है गंगा। इनकी कैरेक्टरिस्टिक्स हम लोग डिस्क्राइब करेंगे। तो Ganga is the most important river of India both from the point of view of its basin and cultural significance. अब इसमें कोई शक की बात ही नहीं है। कल्चरल पॉइंट ऑफ व्यू से बात की जाए, रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से बात की जाए तो गंगा इंडिया की सबसे इंपॉर्टेंट रिवर्स में से एक है। हमारी जो पूरी सिविलाइजेशन है जिसको हम गैंगेटिक सिविलाइजेशन भी कहते हैं कई बार, या हमारी पूरी सिविलाइजेशन जो गैंगेटिक वैली में डेवलप हुई है वो गंगा के ऊपर बहुत ज़्यादा डिपेंड करती हैं। इसलिए रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से फिलोसफीज जितनी डेवलप हुई हैं गंगा के किनारे डेवलप हुई हैं, सारा जो हमारा कल्चर है, जो इंपॉर्टेंट शहर वगैरह है, सब इसी नदी के आसपास बसा हुआ है। तो रिलीजियसली कल्चरली बहुत इंपॉर्टेंट रिवर है, इसमें कोई शक की बात नहीं है। बेसिन के पॉइंट ऑफ व्यू से भी देखा जाए तो देखिए हिंदुस्तान की एक बहुत बड़ी पॉपुलेशन अपने सस्टेनेंस के लिए इस नदी पर डिपेंड करती हैं, या तो इस नदी पर या फिर इनकी ट्रिब्यूटरीज वगैरह पर, तो इसलिए इंपॉर्टेंट रिवर हो जाती हैं। अब इनकी शुरुआत कैसे होती है? उत्तराखंड में एक जगह पड़ती है, एक, एक डिस्ट्रिक्ट पड़ती है जिसका नाम है उत्तरकाशी। उत्तरकाशी में एक जगह पड़ती है गौमुख, यहाँ पर एक ग्लेशियर है इसको हम लोग कहते हैं गंगोत्री ग्लेशियर। गौमुख के पास में में ग्लेशियर पड़ता है, जिसको हम लोग कहते हैं गंगोत्री ग्लेशियर, जो लगभग 4000 मीटर की हाइट पर है समुद्र के स्तर से या स्तर से या सी लेवल से। स्पेसिफिकली बोलना है तो 3900 मीटर। यहाँ से गंगा की शुरुआत होती है या फिर यहाँ से गंगा रिवर का उद्गम है। अब ये जो रिवर है यहाँ पर इस पर्टिकुलर रीजन में गंगा के नाम से नहीं जानी जाती, इनको बोला जाता है भागीरथी। फिर ये फ्लो करते हुए आगे बढ़ती है, एक जगह आती है जिसको कहते हैं देवप्रयाग। देवप्रयाग में भागीरथी अलकनंदा नाम की एक नदी से मिलती है और दोनों के आ, के मिलने के बाद में ये नदी को गंगा के नाम से जाना जाता है। अब इसके बाद में फ्लो करते हुए ये हरिद्वार तक पहुंचती हैं। हरिद्वार तक जो गंगा का पूरा रास्ता है वो पहाड़ी रास्ता है, वो हिमालय के माउंटेन रेंजेस में से मूव करती हैं। हरिद्वार वो जगह है जहां पे गंगा मैदानी इलाकों में एंटर करती हैं और उसके बाद में फिर ये पहले तो साउथ ईस्ट में मूव करती हैं, उसके बाद में फिर ईस्ट में मूव करते हुए एक लंबा चौड़ा डिस्टेंस कवर करती हैं, उत्तर प्रदेश, बिहार, कुछ हिस्सा झारखंड का और बंगाल के पोर्शन को कवर करती हुई ये पहुंचती हैं आपका ये ये आपका बंगाल में पहुंचती हैं। यहाँ पर फिर अल्टीमेटली इनके दो हिस्से होते हैं, या फिर यूं बोलना चाहिए कि ये नदी दो डिस्ट्रीब्यूटरीज में में टूट जाती हैं, एक होती जिसमें से एक को हम लोग बोलते हैं भागीरथी और दूसरी को बोला जाता है हुगली। अब इस रिवर की बात की, इसके बाद में फिर बांग्लादेश में चली जाती हैं, बट वो सबसे अपने को इंटरेस्ट, उस सबसे अपना मतलब नहीं है इंडिया में, मगर इनका इतना जो है कोर्स सबको देखने के लिए मिलता है। अब इस रिवर की बात की जाए तो ढाई हजार किलोमीटर से ज्यादा का डिस्टेंस ये ट्रैवल करती हैं, 2525 किलोमीटर का टोटल डिस्टेंस ये ट्रैवल करती हैं। एंड उसमें से उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल, इन सारे अलग-अलग राज्यों में से अलग-अलग लेंथ जो है ट्रैवल करते हैं। अब इसमें आपको समझ में आ रहा होगा, उत्तराखंड से 110 किलोमीटर, उत्तर प्रदेश में 1450 किलोमीटर, बिहार में 445 और बंगाल में 520 किलोमीटर। एक सवाल यहाँ से ये भी बनता है कि अलग-अलग राज्यों में गंगा सबसे लंबा कहाँ पे बहती हैं और सबसे कम कहाँ पर बहती हैं, तो याद रखिएगा सबसे ज़्यादा यूपी, उसके बाद पश्चिम बंगाल, फिर बिहार और उसके बाद में आता है उत्तराखंड। अब गंगा का जो है पूरा का पूरा बेसिन है 8.6 स्क्वायर लाख किलोमीटर में फैला हुआ है, या फिर 8.6 लाख स्क्वायर किलोमीटर में जो है फैला हुआ है सिर्फ इंडिया में। बांग्लादेश वगैरह की मैं बात ही नहीं कर रहा, मगर इंडिया की बात की जाए तो लगभग 1.6 स्क्वायर लाख किलोमीटर में ये पूरा का पूरा जो है बेसिन फैला हुआ है। और ये रिवर सिस्टम पूरे इंडिया की बात की जाए तो लार्जेस्ट रिवर सिस्टम है और इसमें बहुत सारी perennial plus non perennial rivers भी आकर गिरती हैं, जिनमें से कुछ की जो, जिनमें से कुछ का उद्गम जो है हिमालयाज में होता है नॉर्थ में, और कुछ का जो है पेनिनसुलर प्लेट्यू के सेंट्रल हाईलैंड्स वगैरह में, पेनिनसुलर प्लेट्यू के सेंट्रल हाईलैंड में जो है इनका उद्गम होता है। तो ये सारी की सारी नदियां अल्टीमेटली आकर हिमालय, ये सारी की सारी नदियां आकर गंगा में गिरती हैं और इनको एक बहुत, बहुत मजबूत एक सशक्त वाटर सिस्टम बनाती हैं।
या यूं कह सकते हैं कि इसको एक सबसे पावरफुल वाटर सिस्टम के तौर पर डेवलप करती हैं। इसके बाद में इनकी एक इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरी की भी बात कर लेते हैं, वो है यमुना। यमुना जो है गंगा को प्रयाग में ज्वाइन करती हैं या फिर प्रयागराज में ज्वाइन करती हैं। अब ये यमुना नदी का में भी जो है काफ़ी सारी आपकी नदियां गिरती हैं, चंबल हो गई, सिंध हो गई, बेतवा हो गई, केन हो गई, ये राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज के तौर पर इनमें आके गिरती हैं, जिसके चलते यमुना एक बहुत सशक्त नदी के तौर पर जो है डेवलप होती है। तो अब और इतनी सशक्त नदी अब क्योंकि गंगा में गिर रही तो ऑब्वियस सी बात है गंगा का रिवर सिस्टम फिर काफ़ी ज़्यादा जो है सशक्त और मजबूत होता है, या फिर काफ़ी बड़ा रिवर सिस्टम जो है डेवलप हो जाता है। इनका भी अब यहाँ पर इनका जो ओरिजिन है, इनमें जो ये नदियां गिर रही हैं यमुना में, चंबल हो गई, सिंध हो गई, बेतवा हो गई, केन हो गई, सारी की सारी राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज के तौर पर जो नदियां यमुना में गिरती हैं, इनका ओरिजिन कहाँ हो रहा है? पेनिनसुलर प्लेट्यू में, या स्पेसिफिकली बोलूं तो इस तरह से कह सकते हैं पेनिनसुलर प्लेट्यू के सेंट्रल हाईलैंड्स में इनका उद्गम आपको देखने के लिए मिलता है। इसी तरीके से हिंडन नदी हो गई, रिंद हो गई, सेंगर हो गई, वरुणा हो गई, ये सारी की सारी लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज के तौर पर ज्वाइन करती हैं। Much of its water feeds the western and the eastern Yamuna and the Agra canal for irrigation purpose. अब इसका भी काफी हद तक इसका जो इस्तेमाल है इरिगेशन पर्पसेस वगैरह के लिए वेस्टर्न और ईस्टर्न पोर्शंस में किया जाता है, आगरा में इरिगेशन पर्पसेस के लिए इस्तेमाल होता है। तो ये पूरा का पूरा रिवर सिस्टम जो है इस तरीके से काफी ज्यादा हेल्पफुल है, काफी बड़ी मात्रा में जो है इस्तेमाल हो रहा है। तो इसी के साथ में अपने NCERT के जो क्वेश्चंस हैं वो खत्म होते हैं एंड इसी के साथ में अपना जो ये सेशन है वो भी समाप्त होता है, एंड होता है। हालांकि एंड करने के पहले मैं आपको कुछ बातें बताना चाहूँगा। जैसा कि मैंने आपको सेशन की शुरुआत में ही बताया था कि Magnet Brains जो है इस पर आपको सारा quality educational content exclusively free of cost provide कराया जाता है। अगला सवाल आप ये पूछ सकते हैं कि ये कंटेंट आपको एक्सेस करने के लिए कैसे मिलेगा। इसके तीन जवाब हैं, या फिर यूं बोल सकते हैं कि इसका जवाब ये है कि इसको तीन तरह से एक्सेस किया जा सकता है। एक तो आप इसको हमारे यूट्यूब चैनल पर जाकर एक्सेस कर सकते हैं, सारा का सारा कंटेंट वहाँ पर अवेलेबल है, आपको सब कुछ एक्सक्लूसिवली फ्री ऑफ कॉस्ट देखने के लिए मिल जाएगा। दूसरा, आप इसे Magnet Brains की हमारी वेबसाइट पर जाकर एक्सेस कर सकते हैं, और तीसरा, आप इसे Magnet Brains का हमारा ऐप डाउनलोड कर कर वहाँ पर भी एक्सेस कर सकते हैं। यहाँ पे आपको CBSE English medium, CBSE Hindi medium, NTSE, Olympiad, CVT, UP board, Bihar board, MP board, इन सबका content exclusively free of cost access करने के लिए मिल जाएगा। प्लस हम ये भी समझते हैं कि ये कंटेंट देखने के बाद आपको रिवीजन करने के लिए नोट्स की ज़रूरत पड़ेगी, तो वो नोट्स भी आपको बुक्स, हार्ड कॉपी बुक्स के फॉर्म में और सॉफ्ट कॉपी ई बुक्स के फॉर्म में अवेलेबल करवाए जाते हैं। इनके भी लिंक्स डिस्क्रिप्शन में है, तो आप इनको भी जो है इस्तेमाल कर सकते हैं, इनको भी जो है आप एक्सेस कर सकते हैं। ये सारा का सारा कंटेंट आपके मोबाइल फ़ोन पर, आपके टैबलेट पर, आपके पीसी पर, सब पर एक्सेसिबल है, सब पर चल जाएगा। तो जितना हो सके इस कंटेंट का इस्तेमाल करें, इसकी मदद से अपने एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन को जितना हो सके उतना ज़्यादा किक दें, जितना हो सके उतना ज़्यादा अपना प्रिपरेशन वगैरह को इन्हांस करें, नॉलेज अपना गेन करते चले जाएं, जितना हो सके इसकी मदद से अपने कंसेप्ट्स वगैरह को क्लियर करें एंड वेल प्रिपेयर्ड हो। नॉलेज क्योंकि जितना ज़्यादा एक्वायर करेंगे उतना ज़्यादा आप बेहतर होते चले जाएंगे, तो बेहतर बनते चले जाएं। इसी नोट पे I would be calling it the day and concluding the session. मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, जिसमें हम लोग इसके बाद का जो नेक्स्ट हमारा चैप्टर है उसके NCERT solutions को डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखें, खुश रहें, पॉजिटिव रहें, हंसते मुस्कुराते रहें एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली जुड़े रहें Magnet Brains के साथ। Thank you, जय हिंद।